तो हिमाचल पूलिस की इतिहास में और इन्वेस्टिगेशन के पयाम में आज हमारा एक बहुत बड़ा हाई पॉाइन्ट है जिसको हम आपके साथ शेयर करना चाहते हैं, सांजा करना चाहते हैं आप जानते हैं कि मानव भारती उन्वस्टी का जो केस है बहुत प्रचलित था बहुत फेमस था और इसमें तीन एफ़ायर्स पुलिस टेशन धरमपुर में पिछले साल हुई थी 22, 26 और 27 नंबर मूलता बेसिकली ये क्या थी ये कि मानव भारती उन्वस्टी ने फेक डिग्रीज बनाई और फेक डिग्रीज बेची तो 467, 468, 471, 420 IPC में थे और कॉंस्पिरेसी के भी दारा थी तो शुरू शुरू में ये SIT, SP, Solan के अंडर थी तो उन्होंने कुछ काम किया और जब मैं DG बना था उसके बाद हमने जब रिव्यू किया हमने देखा कि ये मामला बड़ा संगीन है और it is only like tip of the iceberg जैसे iceberg होता ना उसमें जो tip दिखती है उतना ही है लेकिन अगर हम इसको investigate करें तो काफी नीचे तक ये होगा मैं माने मुख्यमंत्री जी का धन्यवाद करना चाहता हूं कि उन्होंने floor of the house पे ये announce किया कि SIT, Special Investigation Team एक high level की हिमाचल पुलिस के अंडर constitute करेंगे और उन्होंने हमारे पर विश्वास जताया, option सरकार के पास दो थे या तो CBI को refer कर सकते थे या हम को दे सकते थे लेकिन मैंने माने मुख्यमंत्री जी को confidence दिलाया कि हम नाकेवल इसको professionally करेंगे, जल्दी करेंगे और जल्दी अंजाम तक लाएंगे और जो हमारा experience CBI investigation देने का जैसे scholarship scam या दूसरा था, वो कोई अंजाम पे पहुंचे नहीं थे मैं अपने जो SIT की जब हमने constitute की थी, तो SIT के chief थे Mr. N.O. Venugopal, ADG CID और उनके number two थे Mr. Himanshu Mishra, IG Southern Range, इसमें फिर chief investigating officer हमारे थे Bimal Gupta, DIG Crime, और चार टीम हमने बनाई थी इसमें, चार टीम में जो हम टीम थी, उसकी जो head थी, वो रंजना चुहान है, kindly, can you stand up, तो ये अपना काम बताएंगी? हमारी टीम को जो main काम दिया गया था, वो तो financial investigation करने का, जिसके नतीजे में अभी जो ED ने आपका attachment किया है, तो वो उसका base हम को बनाना था, क्योंकि ED को predicate offense चाहिए होता है, तब ही वो आगे काम करता है, तो उसका पूरा base हमारी टीम को बनाना था, उनके कारवाई करने के हमारा जो government functionaries है, government departments है, अलग-अलग जो इसमे involved है, उनके functionaries के रोल को भी हमें धूनना था, कि उनका कोई ऐसा रोल तो नहीं राज जिसके, यह facilitate हो है, वो काम हमारी टीम को दिया गया था, और दोनों ही cases में हमने एक तो, एक तो reports हमने बना दिया है, उसमें भी हम का तो आपका सामने ही है, अब इससे आगे का तो financial की नहीं रहा है, देखें, ऐसा इनके दो टास्टे, एक तो financial investigation करना, एक conspiracy को detect करना, conspiracy में commission and omission है, basically, ने कैसे बना, यह कैसे इतने fake degrees कर पाया, दो नंबर जो हमारी team थी, उसके chief थे, SP Solan, वो basically Solan-based, कि land जो इनोंने लिया, उसकी investigation थी, और उसके जो basically fallouts थे, और उसके जो linkages थे, team number जो हमारी थी, team, Sandeep Dhaval, Sandeep Dhaval था, basically, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा digital evidence था, digital evidence इसको examine करना, और इसको basically beneath ground से उपर लाना, कि है अनर्थ जिसको बोलते हैं, अनर्थ करना, अनर्थ करना, तो अनर्थ करना था, दूसरा Sandeep Dhaval ने technomag का case भी investigate किया, और उसमें उसको national award for best investigator भी मिला, तो उनका काफी experience था कि जो विदेश में accused हैं, उसको कैसे लाए, तो passport का revocation, राजकुमार राना का, इसका परिवार Australia में है, इसको वापिस कैसे लाना, दो task थे उसके, उन्होंने भी बड़ा खुबी अपना task निबाया, चोथी team हमारी विरंदर कालिया की थी, जो SP Crime है, वो interstate के linkages हैं, कि कहां कहां तक इनका जाल फैला हुआ था, और जो 100 फर्जी डिग्रियां थी, सब को identify करना, कौन कहां है, फर्जी डिग्री क्या है, और उसमें कितना पैसा लिया गया, कौन किदर है, वो करना था, तो चारो टीम ने बड़े अवल दर्जे का काम किया, टॉप, टॉप रेट वर्क किया है इनोंने, और ये हिमाचल के इतिहास में जो financial investigation इससे बैतरीन आज तक नहीं वी, तो लाजली मैं आपको थोड़ा सा इसका plot बताता हूँ, जैसे हर कहानी का एक plot होता है, राजकुमार राना ओरिजनली करनाल का है, इसकी एक शादी वी थी, फिर उससे तलाक हो गया था, फिर इसकी जो बीवी थी अश्वनी कवर करके उन्ना की एक रहने वाली थी, जिसका फादर आर्मी में था, तो आश्वनी कवर के फादर ने कुछ अपनी बेटी को दिया आश्वनी कवर को, जिससे वो हिमाचली अगरिकल्चरिस बन गई, ये पहले छोटा सा एक फार्मसी कॉलेज करनाल में चलाते थे, और आनलाइन कोर्सिस भी करते थे, इन्होंने सोचा कि हिमाचल में एक युन इन्वेस्टी के लिए इन्होंने दस्तावेज दिये, तो तब की कैबिनेट ने उसको रिजेक्ट कर दिया, दो रीजेंस दिये, लाजली कि इनकी फाइनेशल बैग्राउंड नहीं है, दूसरा इनका एजुकेशनल बैग्राउंड नहीं है, उससे पहले क्या एक मानव भा मानव भारती ट्रस्ट और जो एक पैरामेडिकल काउंसल अप इंडिया जो करनाल में चलाता था, इन्होंने दुबारा दस्तावेज कैबिनेट में दिये, और कैबिनेट में ये फिर इसको LOI मिल गया और इसने उन्वेस्टी 2009 से चालू की, दोराने इन्वेस्टिगेशन ह कि कुछ तो रिकॉर्ड इन्होंने डिस्ट्रॉय किया था, जो हमको रिकॉर्ड मिला, उसमें 55 डिस्क थी, हार्ड डिस्क थी, 55 हार्ड डिस्क में 14 हमने एक्जामिन की हैं, 14 एक्जामिन करने के बाद ऐसा हमको मिला है कि करीब 36,000 के करीब फेक डिग्रीज हैं, 41,000 टोटल तो अब तक की जो investigation में करीब 36,000 के करीब हमको फेक मिली थी अब यह था कि इसका modus operandi क्या था modus operandi basically जो fake degree का कारोबार cash में चलता था इसलिए रंजना की investigation बड़ी एहम थी कि financial investigation क्या है conspiracy क्या है तो जो conspiracy देखी financial investigation देखा तो इसने इस जरिये से काफी property बनाई थी मानव भारती university बनाने के बाद इसने एक university राजस्तान में भी उदरपूर में बताई जिसका नाम मादव university था तो वहां भी ऐसा कारोबार चलता था दोराने investigation जो हमने इसकी property जो SS की वो करीब 440 क्रोड की थी और एक term होता है proceeds of crime proceeds of crime हमने पाया कि 194.17 क्रोड इसका proceeds of crime है और हमने ED को लिखा जब हमने SIT बनाई थी उसमें deputy director enforcement direct rate भी थे Mr. Shrivaastava जो यहीं stationed है और deputy director investigation IT भी थे तो enforcement direct rate तो basically property attachment money laundering का देख रही है और income tax जो basically income tax आई कितनी बढ़ गई है उसको देख रही है तो मेरे को लगता है कि हिमाचल के इतिहास में या किसी के state के इतिहास में ऐसे comprehensive investigation कभी नहीं हुई हमने पाया कि 194 करोड के करीब इसने proceeds of crime बनाया है हमने ED को लिखा और हमें बड़ी खुशी है कि ED headquarter ने कल इसका 194 करोड प्रोविजनली attach कर लिया है और यह मेरे को पकड़ा गया है जिसमें money laundering educational institutes में होती है अभी investigation जारी है और बीच में हमने मान्य मुख्यमंत्री को इसकी जो progress से उसकी presentation बार-बार हम देते रहे समय समय पर देते रहे और मुझे बड़ा गर्व है कि कल हमारी जो investigation है उस पर ED ने महर लगा दी और 194 क्रोड जो historic है उसको attach कर लिया है मैं अपने SIT के सारे members को श्री वेनु गुपाल श्री इमांशु मिश्रा बेमल गुपता चारो teams के head रंजना चोहान अभिशेक यादव संदीब धवल और विरंदर कालिया इनके जो अंडर कमांड जितने officials थे उनको बहुत बहुत बदाई देता हूं कि एक बहुत अवल दर्जे का top rate का काम इन्होंने हिमाचल में किया है और ये पहला इतना बड़ा money laundering का case हम detect कर पाए हैं अभी जैसे बोलते हैं पिक्चर अभी बाकी है अभी पिक्चर चलती रहेगी बेटी है बेटा है ये ऐस्टेलिया में है उनको हम वापिस लाने की कोशिश कर रहे है क्योंकि उनको प्रॉपर्टी उनके नाम पे भी है और एक बार आ जाएंगे तो वह भी प्रॉपर्टी हम अब जो proceeds of crime है वह AD से attach करने की हम प्रत्या शुरू करेंगे कुल मिलाके मेरे को बड़ा हर्श हो रहा है कि आज हम करीब चार-पांच महीने इस SIT को बने वे हो गए और इसने ऐसा काम किया है जो बड़े-बड़ी organization सालों साल नहीं कर पाती और बिलकुल यह तहर तक पहुँच गये हैं और अभी हम एक predicate offense है जो basically Genesis Fountainhead कैसे हुआ ये रहेंगे जब उसका investigation हो जाएगा तो पूरा ये जो केस है मानव भारती का ये हमारे control में या under supervision आ जाएगा तो मेरे को largely इस plot के बारे में और जो कल हुआ उसके बारे में ये कहना था अब मेरे colleagues अगर कुछ add करना चाहें तो तो एक बार दुबारा फिर आप लोग आए यहां इसका बहुत बहुत धन्यवाद now I am open to questions और किसी को अगर एक्स्क्लूजिव जो बाइस चबवेस अगर भी लेतने हो we are open to that also इसकी का इसा जो 22 26 और 27 जो फिर हैं आप निगा आप को टिप को तो हमने एड्रेस कर लिया लेकिन मेन आइसबर्ग को भी हम एड्रेस कर रहे हैं डीटेल्स मेरे साथ ही बताएंगे इसमें कुल मिलाके 275 लोगों से विस्तरित हूशताच हुई है अभी तक जिसमें से आठ लोग गिरफतार हुए हैं जिनमें की अक्यूस भी शामिल हैं और दो अक्यूस रभी भी जुडिशल कस्टडी में जो बेसिकली जिसको बोलते हैं ना रूल अफ लॉफ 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 वो हम इस इन्वेस्टिगेशन के थ्रू एस्टैबलिश कर पाए और मुझे बड़े खुशी है कि हमारी जो केसे बार बार हाई कोट में बार बार हाई कोट में गए हाई कोट की स्कूटनी भी इसमें लेकिन हर बार हाई कोट ने हमारी इन्वेस्टिगेशन पे महर लगाया और कल तो बड़े खुशी की बात है कि एडी ने भी हमारी इन्वेस्टिगेशन पे महर लगाया और एक सो चुरानवे करोड जो इतिहा है इतनी property attached हो गई है और ये एक साल की proceedings होती है ED की एक साल के बाद ये permanently attached हो जाती है के इस देखिये ऐसा है कि इसका परिवार है बाकी इसकी पतनी है बेटी है बेटा है ये ऐस अस्टेलिया में है और उन को हम वापस लाने की प्रक्रिया कर रहे है जिसको extradition बोलते हैं, उसमें हमारा काम चला हुआ है और मुझे आशा है कि उसमें भी हमको सफलता मिलेगी, उसमें भी due process of law होता है, लेकिन हम उसमें लगे हुए हैं, हुआ है, पर मैंटेंड लेवल्स फॉल of law, human dignity, human rights और उसी के हिसाब से हम प्रोसीड कर रहे हैं, और उसी के हिसाब से हमको यह नतीजे मिले हैं, तो जैसे जैसे आते जाएंगे हम करते रहेंगे हम speculate नहीं करते हमारा सारा investigation evidence-based है आप यह बोलोगे यह involved हम नहीं कह सकते जहाँ-जहाँ evidence आता जाएगा उसको हम साक्षाता जाएगा उसको हम collect करते जाएंगे तो यह जो presumption speculation वो हमने कभी investigation में नहीं किया हमने बिल्कु evidence-based investigation की जो investigation आता रहा उसको collect करते रहे हमने ऐसे कोई omnibus kind of statement नहीं दिया कि इतने certificate उसने बेज़े हैं डिग्री बेची हैं इतना पैसा कमाया हमने आपको जो बताया है बिल्कुल सारा evidence-based है इतना के लाओज कोई ऐसे political connection में अभी तिक investigation रहे हैं कि इसको किसी का shelter रहा हो कि इसने बढ़े प्रवाने कि इसने जो देखे मैंने आपको बताया कि हम investigation बिल्कुल top quality की कर रहे हैं हम इस पर speculation नहीं कर रहे हैं हम इस पर basically यह होगा वो हो सकता है वो नहीं है क्योंकि हमारी जो investigation है that is under deep judicial scrutiny and it also scrutiny by EDN income tax and other departments of this आपको जानके खुशी होगी कि इसमें हम financial investigation unit है ministry of finance का जो top unit है उसके साथ भी काम कर रहे हैं ED के साथ भी काम कर रहें income tax के साथ भी काम करें यह सारा fact based है evidence based है जो जो आता जाता है वो हम file में लगाते जाते हैं अभी तक जो evidence में सामने रहे हैं वेंदर कता हमारे पास सत्रा स्टेट्स में आई सत्रा स्टेट्स में इसमें पंजब पंजब हरियाना इमाचल जैंके उत्तर प्रदेश बिहार तिलंगाना थमिल नाडू और मधियो प्रदेश केरला इसमें अभी यह नहीं इतना ही स्टे सर जैसे कि आपने लिकार की इसमें जो बिना सरकारी अधिकारी और करमचारी के मिली बगत से इतने बड़े बढ़े पंजाम नहीं किया जा सकता था क्या अभी ने मैंने यह नहीं कहा मैंने यह नहीं किया you are twisting my words we हमने कहा हम examine कर रहे हैं क्या सरकारी और दूसरे की इसमें सन आएगा तो हम प्रसीड करेंगे नहीं आएगा तो हम आगे चलेंगे तो हम मैंने दुबारा बोल रहा हूं यह speculation speculative investigation नहीं है यह evidence-based investigation है जहां-जह investigation हमको जहां-जह evidence मिलता उसी हिसा उसी लिए हम हमने speculation नहीं किया हमने जो जिसको prejudice बोलते है ना pre-judge pre-judge prejudice जिसको भी मिली we went with the open mind open slate जो जो evidence हाता रहा हम collect करते रहे फाइलों में लगाते रहे लगाते रहे तभी इतनी बड़ी picture बनी है अगर हम pre-judge करते वह यह involved है यह नहीं है तो हम शायद इतना कामियाब नहीं हो पाते आपकी बात है कि कोन involved है यह हमारी तपतीशी आगे बताएगी कैसे संबब होगा है देखिए ऐसा है कि आप में से speculative question पूछ रहे हैं मैं तो अपना investigation का पार्ट बता सकता हूं हमने यह पाया यह you have to put this question to some other people लेकिन हमने जो investigation में यह पाया कि इतना है पांच सजार के करीब साड़े पांच सजार के करीब bonafide students थे चतिसजार के करीब malafide students थे कुल 41,000 का हम को record मिला है और मिलेगा तो हम add करेंगे अब जैसे जो एक case था 100 फरजी डिग्रिया उसका विस्तार से विरंदर बताएं बता उसमें क्या किया आपने एक case था particular हां खड पांच सब्सक्राइब जो एक करेंगे जो उसके वेरिफिशन के रिगारिग हमने 17 स्टेट्स में जो है अभी तक जो है 47 डिग्री फेट जो डिग्री थी वह रिकवर की है तो उसमें हमने 75 के आसपास जो है उनके अट्रिसेज भी वेरिफाई किया उस सारे बहुत सारे तो जैसे जो फेक डिग्री होडर है अभी वो फॉरन में है बाहर है तो उनसे भी हम कांटेक्ट कर रहे हैं जैसी हुआते हैं तो उनसे भी हम दिग्री रिकवर करेंगे रिक गोड्य के दिग्री है उनको कैसे बेंगे ईटे को और टीपर कॉंस्पिरेसी को पकड़ना था डीपर कॉंस्पिरेसी की तरह हम जा रहे हैं प्रूसीड्स अव क्राइम पकरिणा था अब ये एके करके है मलब we have prioritized priority में अब हमारा क्या है कि जो बाकिय बचेवे proceeds of crime है उसको attach करवाए जो main accused है राजकुमार राना उसकी family है बाहर उसको लाए ठीक है Acts of commission and omission जो conspiracy में उसको करें और end में है ये कि जो degree holders है उसमें हम नहीं कर सकते हम तो ये hp regulatory जो commission है उसको देंगे उसकी कारवाई है basically तो मैं बता रहा हूँ दुबारा हमको इतनी सफलता इसी लिए लिए क्योंकि हमने prioritize सारे अपने task किये otherwise ये record चार महिने में इतनी सफलता कहीं किसी investigation agency को कहीं इंडिया में मिली ही नहीं है विदेश में नहीं मिली अगर हम जैसे आप बोल रहे हो उसके investigation में लग जाए तब तो मतलब कई साल लग जाएंगे but we don't want to lose our focus आपको मैंने basic कहानी बता दी क्या है इसमें तो आप भी मेरी कहानी समझ गये होंगे और इसमें क्या करने की जरूरत है ये भी आप समझ गये होगे दूसरा मैंने बताया हम due process follow कर रहे हैं इसमें कोई presumption assumption नहीं है ये होगा वो होगा अटकले नहीं है कुछ evidence based और मैं दुबारा बताता हूँ कि हमारे जो case है high court में कम से कम 20-25 बार लगे हैं high court ने हमारी files कम से कम 20-25 बार पर यूज किये और हर बार हमारी investigation पर महर लगी है तो इसका मतलब है we are proceeding in the right direction ED ने भी कल हमारी महर लगाई है income tax ने भी हमारी महर लगाई है financial intelligence unit ने महर लगाई है और बड़े गर्व की बात है we are keeping the focus and we are trying to get to the bottom of the story अबर फोकस में जो किसी ने डिगरी बेची हमने उसके पार थे खरीदे वाले हम उन पर भी फोकस नहीं कर दो है ऐसा नहीं है आपको इनोंने 100 का पुरा डिटेस दे दिया ना you are mixing up the question ऐसा नहीं है मलब I have my priorities I know what I have to do the team knows what to do and we are doing और हमने आपको priorities बना बता दिया यह हमने कब बोला कि उस पे action नहीं लेंगे ऐसा तो नहीं बोला ना हमने बोला कि what is our focus ठीके what is our focus this is our focus ठीके and we don't want to lose our focus because we have not lost our focus that is why see there is one individual जिसने एक डिगरी खरी दिये but there is an individual who has sold 36,000 degrees तो आप पहले उसको investigate करोगे या इसको investigate करोगे का common sense क्या बोलती है common sense क्या बोलती है आप किसको investigate करोगे one man ना तो वह हमने किया our investigation is driven by common sense, rationality and logic तो हमारे इसी लिए हमको इतनी सफलता मेरी है और इसी लिए हम बार बार यह कह रहे है कि 194 crores कोई मखोल नहीं है 194 crores is not a joke lot of industrialists 6-7 generation में इतना पैसा नहीं कमा सकते इसी लिए है इसी लिए है इसी लिए है I can give you the larger picture of investigation but matter of details are not to be shared with media for the simple reason the case is subjudice अब तो court में चल रहा है but I have given you the larger picture all the details we have in our investigation 194 crores value निकला कैसे है हवा में तो निकला नहीं है वो कोई mathematics से मिला है कोई गनित करके मिला है हमने गनित किया है और जमीन पे वो पाया गया है तो कुछ गनित करके मिला है but I cannot share those details with you but that has been done उसी वज़े से तो हमको 194 crore की property मिली total procedures of crime 387 crore से बाकी भी अभी लगी विया लेकिन 194 crore first tranche में पहली मुष्त में अटाइच हो गया है और ये there is a calculation through which we have come this पुछू, sir किस से कियर इस university का request reject to work किस से को LOI दिया गया किस के इस university is a LOI and a branch अपने देवर्ट जान जेक्ट एग्या initially it was rejected in the year 2008 and 2009 में इसको मिला है LOI 2008 august में reject हो गया था 2009 February में इसको LOI मिल गया था ठीक है तो we come into the picture और मैं दुबारा ये कहता हूँ कि हिमाचल पुलिस को largely इतनी बड़ी financial investigation करने का experience नहीं था क्योंकि होता भी नहीं था और experience भी नहीं था लेकिन we could guide the team और September, October, November, December, January हमने तो खैर ये एडी को पहले बेज़ दिया था order कल आया पांच महीने में पांच मात्र पांच महीने में इतनी हमने progress की है और ये case जैसे picture अभी बाकी है चलता रहेगा और आगे भी हम इसको progress करते रहेंगे बहुत बड़ा scandal है उसी साथ से भी financial भी और इस पांच मामले वेदी क्या दूसरी इंस्क्यूशन जो private institution है कुशी का कोई involvement इसमें लगा है कि किसे ने मनट किया उसे किसरे नहीं इसका जो sister sister था जो मादव उनवस्टी था उदैपूर वो था मालब देवर सिंभाइटिक relationship ना basically क्या था इसका modus operandi था इसने जो पैसा बनाया इससे उसने equal university बनाई फिर आगे आगे कर रहा था तो मलब इसके जो proceeds of crime से उसने मादव university बनाई थी तो मादव university की भी काफी property attached हो गई है तो 194 crores तो मलब it is there are chartered accountants involved in this there are financial analysts involved in this there is ED this is after lot of calculation lot of valuation lot of revenue officers involved हैं यहां भी वहां भी तो कुल मिला के हमने quietly काम किया without any making any noise making any fuss बाकी high court ने यह भी order किया था कि सरकार इसका forensic audit करें तो forensic auditor हमने बिठाया वो forensic audit भी करेगा और वो भी हम report court को देंगे लेकिन जो big news है कि 194 crore तो कल ED ने attach कर लिया है और आगे अभी investigation चालू है और इसकी हम review भी करते रहेंगे और हम आशा करते हैं कि इसके तहर तक हम पहुंच जाएंगे अभी हम मानवबारती की बात करते हैं let us not mix things so every case has to be examined on its own merit अभी आज के दिन में हम मानवबारती की बात कर रहे हैं उसकी साइटी अलग है वो किसी और दिन करेंगे ठीक है इसकी राइफ और बेटाबिटी किस कंट्री में है और अस्टेलिया में है और दूसरा यह को इनों 75 टोटल कोर्शनी की है टोटल एक्यूज कितने है आठ प्रेस्ट होए ना तोटल है कितने है देखिए ऐसा है जैसे जैस कि हमने एक final decision नहीं लिया है कि कितनों को accused बनाना है कितनों को गवा बनाना है अफरल केस में कुछ issues ऐसे हैं जिनको हमें प्रूव भी करना है बहुत सारी चीजें जो है वो हमें गवाहों के थ्रूव ही प्रूव करनी है तो उसमें देखिए यह और अगें आस्किन आस्किन करो ।सरी लिएलोच उस्थच्छ SH Farm टीक कि लाट संटीव ड्रूव ठार उसकंट फ्रूव ábbi से त्रहा है Drug OSUiture स집 Owlali से लिएपिट कौस करें ड़ इसमें कितनती में लाट उन् झामाट यह पemen अर डेस्ट टेक्स विच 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 वे टेक्स वो जैसे जैसे होता रहेगा वी शेरिंग इट विद यू थैंक यू आपका हमें हमेशा सपोर्ट रहा और मैं माने मुख्यमंतरी जी का दुबारा धन्यवाद करता हूं कि उन्होंने हमारे उपर कॉंफिडेंस किया